आज मैं आपको राइस्थानी स्पेशल हरी मिर्च का अचार बताऊंगी जो राइस्थान और यूपी में बहुत ज़्यादा बनाया जाता है वैसे तो यह हर जगे बनाया जाता है और इसको बनाना भी बहुत ही आसान होता है देखे इस तरह से हमने आप मोठी मिर्च लिया ह इनमें पानी बिल्कुल नहीं रहना चाहिए इस चीज़ का ध्यान रखेगा और मैंने यहाँ पर तीन से चार चमच सरसों का तेल आप चाहें तो रिफाइन डॉल ले सकते हैं पर अगर आपके पास सरसों का तेल है तो वो यूज करें अच्छे से गरम कर दिया है और इसको बंद कर दिया है अब इसमें मसाले क्या एड़ करेंगे यह देखिए इसमें देखिए मैंने जीरा लिया है राई लिया है कलोंजी कस्मीरी लाल मिर्च मेती दाना और हल्दी लिया है यह पैन लेंगे इसमें जो हमने गरम ओल किया है वो एक या दो चमच इसमें डालेंगे पिर गैस ओन करेंगे, गैस ओन करने के बाद हम इसमें सबसे पहले राई मिलाएंगे, राई को एड़ करेंगे, उसके बाद मैं धीरे धीरे एक एक करके सभी चीजों को इसमें एड़ कर देंगे, लाल मिर्चे जो हमने कस्मीरी लिए हैं उनको हम बाद में एड़ करेंगे, क इनको हम अच्छे से रोस्ट करेंगे जब तक राई में से चटचट की आवाज नहीं आ जाती तब तक हमें इनको अच्छे से रोस्ट करना है आप अगर मसाले भून कर कोई भी अचार डालते हैं तो जो मसालों की फ्रेग्नेंसी होती है फ्रेस फ्रेग्नेंसी वो बहुत ही बहुत ही अच्छी आती है और अगर मसालों में थोड़ा सा भी घीला पन्या सीलन होती है ना भूनने से वो भी चली जाती है उससे क्या है आपका अचार खराब नहीं होता लॉंग टाइम तक अगर इनमें जराबी मौशर होता है मसालों में तो अचार भी खराब होने का डर है तो आपकी मेनद बिकार जाती है उसमें फपून भी बहुत जल्दी लग जाती है अपको राई चटर पटर करने लगी है अच्छे से उसके बाद ने हमने आपर कस्मीरी लाल मिर्च डाली है लाल मिर्च का यूज हम सिर्फ कलर देने के लिए कर रहे हैं यह हल्दी पाउड डाला है और उसके बाद यह कलोंजी डाली है सब को अच्छे से मिक्स कर देंगे और गैस का फ्लेम आफ कर देंगे देखिए अब मसाले अच्छे से बुन चुके हैं और भरने के लिए भी तैयार हैं और अब हम इनको ठंडा होने देंगे जब तक मसाले ठंडा हो रहे हैं तब तक हम अपनी जो हरी मिर्चे हैं, उनमें मसाला भनने के लिए तैयार कर लेते हैं. और इससे पहले हम इसमें नमक डालेंगे. मैंने आपर काला नमक डाला है, साधा नमक नहीं डाला, आप जायें खाने वाला जो साधा नमक आता है, वो डाल सकते हैं. और नमक हम थोड़ा जादा डालेंगे क्योंकि हरी मिर्च के अचार में थोड़ा जादा नमक होता है तो अचार में फपूंदी नहीं लगती है अगर आप टेस्ट से थोड़ा कम नमक डालेंगे तो आपके अचार में फपूंदी लग जाएगी तो हम मसाला को टेस्ट कर ले और डंटल निकालने के बाद हम इसको ऐसे बीच में से कट करेंगे अगर आप चाहते हैं तो इस बड़ी मिर्च में से आप दो मिर्च भी कर सकते हैं लेकिन मैंने आपर एक एक लंबी मिर्चों को ही भराए तो देखे इस तरह से इसमें हमने कट कर लिया है पीछे से जॉइं पीच का पॉर्चन हमने कट किया है उसके बाद में यह जो हमारा मसाला थंडा हो चुका है इसको हम पीस लेएंगे तो देखे थंड़ा हैं तेक्थ appropriately हमने मसाले को पीस लिया है आप देख पा रहे हैं अच्छे से बहुत ही अच्छी खुज़गों आ रही है मतला रोस्ट करने के बाद जब मसाले को पीज़ आए तो उसमें बहुत ही अच्छी हुस्भू आ रही है फिर हम वापस से थोड़ा नमक टेस्ट करेंगे नमक मुझे थोड़ा सा कम लगा तो मैंने थोड़ा सा और काला नमक डाल दिया क्योंकि जब हमारे मसाले पिस गए तो उसमें नमक की अच्छे से मिक्स हो गया मिक्स होने के बाद उसमें मुझे थोड़ा कम नमक लगा तो ये देखे मैं बापस से काला नमक की एड़ कर रही हूँ तोड़ा ज़्यादा नमक होना चाहिए हरी मिर्च के अचार में तो नमक का पिसे ज़्यान रखें क्योंकि बिना नमक के या कम नमक के इसमें फपुल लगने का डर रहता है अब देखे हमारा मसाला बलकुल बनकर तयार है और हमने इसमें ज़्यादा ओयल का भी यूज नहीं करना है और फिर हम इसमें एक से दो चम्मज जो हमने ओयल गरम किया था वो डालेंगे पहले दो चम्मज डाला और बाद में दो चम्मज डालेंगे बस हमने चार चम्मज तेल का यूज किया है इससे ज़्यादा तेल का यूज नहीं करना है इसी से हमारा अचार बहुत ही टेस्टी बनेगा तो देखिए इस तरह से हमने इसको अच्छे से तेल को इसमें मिक्स कर दिया मसालों में क्योंकि अच्छे से मिक्स हो जाए इसकी अच्छे से कोडिंग करना है तो थोड़ा तो देखिए अब हमास जो मसाला है वो परफेक्ट बनकर तयार है जादा ओली ओली हमें नहीं करना है अब देखिए हम मिर्च लेंगे और मिर्च में इस तरह से मसाले को भरेंगे देखिए इस तरह से अच्छे से भर दिया और प्रेस कर लेंगे और ये काच की हमने एक सीसी ली है इसमें डालेंगे अगर आपके पास काच की सीसी नहीं है तो आप कोई प्लास्टिक की भी ले सकते हैं जार भी ले सकते हैं और कोई डौंगा भी ले सकते हैं अगर काच की सीसी है उसमें स्टोर करना चाह रहे हैं तो बहुत ही अच्छी बा को खा सकते हैं और आप इसे मिस्सी मक्के की रूटी के साथ खाइए बहुत ही यमी लगता है अगर आप मेरे चैनल पर नुए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और वीडियो को सेयर जरूर कीजिए थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग